इपोल इंडियन चेम्फर अफ कोमर्स अंड इंडस्ट्री डे योगत ते अभिस्वंबोध ने जेए गयान पर्थाने मंद्री नर्येंद्र मोदी तलसा में दुर शेंगल लेक। किसी कसोटी से हम कैसे निपट रहे हैं, मुश्किलों से कितनी मजबूती से लड़ रहे हैं, ये आने वाले अवसरों को भी टाय करता है। साथियों, हमारी हां कहा जाता है, मन के हारे हार, मन के जीते जीत, यानि हमारी संकल्प शक्ति, हमारी इच्छा शक्ति ही हमारा आगे का मार्ज तै करती है। जो पहले ही हार मान लेता है, उसके सामने नए अवसर दूर दूर तक नजर नहीं आते हैं, लेकिन जो जीत के लिए निरंतर प्रयास करता है। एक दूसरे का साथ देते हुए है, आगे बढ़ता है, उसके सामने नए अवसर भी उतने ही जादा आते हैं, और अवसर भी सामने चले आते हैं। साथियों, ये हमारी एक जुटता, ये एक साथ मिलकर बड़ी से बड़ी आपदा का सामना करना, ये हमारी संकल्प शक्ति, ये हमारी इच्छा शक्ति, हमारी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। एक राष्ट के रूप में हमारी बहुत बड़ी ताकत है। मुसिबत की दवाई, मुसिबत की एक ही दवाई है, मुसिबत की दवाई मजबूती है। मुस्किल समयने हर बार भारत के determination को अधिक स्ट्रेंदन किया है। एक नेशन के रूप में देश वास्यों के रिजॉल को उर्जा दी है। संकल्प को शक्ति दी है। यही भावना है। आज ICC के आपके मेंबर के चहरे पर भी और देश वास्यों के देरे पर भी मैं देख सकता हूँ, मैं पढ़ सकता हूँ। करोडों देश वास्यों के प्रयासों में मैं एक नई आशा देख सकता हूँ। मैं अब इस बात देश करता हूँ कोरोना का संकट पूरी दुनिया में बना हुआ है पूरी दुनिया इससे लड़ रही है कोरोना वारियस के साथ हमारा देश इस लड़ाई में जरा भी पीछे नहीं है लेकिन इन सब के बीच हर देश वासी है अब इस संकल से भी भरा हुआ है कि इस आपदा को इस आपदा को अवसर में परिवर्तित करना है इससे हमें देश का बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट भी बना रहा है ये टर्निंग पॉइंट क्या है आत्मंदिर भर भारत सेल्फ रिलाएंट इन्या आत्मंदिर भरता का सेल्फ रिलाएंट का ये भाव पर्सों से हर भारतिय ने एक एस्पिरेशन की तरह जीया है लेकिन फिर भी एक बड़ा काश एक बड़ा काश हर भारतिय के मन में रहा है मस्तिस्क में रहा है यह काश क्या है काश हम मेडिकल एक्विप्मेंट के खेतर में हात मंदिर बढ़ होते काश हम डिफेंस मैनुफेक्चरिंग में हात मंदिर बढ़ होते काश हम कोल और मिनरल्स के सेक्टर में हात मंदिर बढ़ होते काश हम एडिवल ओईल में fertilizers के खेत्र में हाथ मंदिर बर होते हैं काश हम electronic manufacturing में हाथ मंदिर बर होते काश हम solar panels batteries और chip manufacturing में हाथ मंदिर बर होते काश हम aviation sector में भी हाथ मंदिर बर होते ऐसे कितने सारे काश अंगिनतकार हमेशा से हर भारतिये को जब्जोरते रहे हैं साथियों एक बहुत बड़ी बज़र रही है कि बीते पांच-छे वर्षों में देश की नीती और रिती में भारत की आत्मनिर भरता का लक्ष सर्वो परी रहा है अब कोरोना क्राइसिस ने हमें इसकी गती और तेज करने का सबक दिया है इसी सबक से निकला है आत्मनिर्भर भारत अभ्यान साथियों हम देखते हैं परिवार में भी संतान बेटा हो या बेटी अठारा बिस साल का हो जाता है तो माबाप उसे सबसे पहले कहते हैं कि अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो हर परिवार में सुनाओगा आप जो मुझे सुन रहे समने सुनाओगा कि अठारा बिस साल की उमर में उनके माबाप में उनको कहा होगा कि बेटे बेटी अब अपने पैरों पर खड़े रहना सीखो एक तरह से आत्मा निर्भर भारत का पहला पाठ परिवार से ही शुरू होता है भारत को भी अपने पैरों पर ही खड़े होना होगा साथियों आत्मा निर्भर भारत अभ्यान का सीधा सा मतलब है कि भारत दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता कम से कम करे हर वो चीज जिसे इंपोर्ट करने के लिए देश मजबूर है वो भारत में ही कैसे बने भविश में उनी प्रोडक्स का भारत एक्स्पोर्टर कैसे बने इस दिशा में हमें और तेजी से काम करना है इसके अलावा हर वो सामान जो भारत का लगू द्यमी बनाता है हमारे हैंडी क्रेप वाले जो सामान हमारे सेल्फ हेल्फ ग्रूप से जुड़े करोड़ों गरीब बनाते हैं जो दसकों से हमारी हां बनता आ रहा है गलियों महलों में बित्ता रहा है उसे छोड़कर विदेश से वही सामान मंगाने की प्रभूति इस पर भी हमने आत्मसंयम बरतना है हमें नियंत्रन करना है हम इन छोटे छोटे व्यापार करने वाले लोगों से केवल चीजी नहीं करिते पैसे ही नहीं देते उनके परिश्रम को उरस्पूत करते हैं मान सम्मान बढ़ाते हैं कभी सोच ना आप मर्सिडिस गाड़ी लेकर के जा रहे हैं और फुटपार पर छोटी चीज बेचने वाले की चीज आपने उतर करके खरी दी वो पैसे नहीं गिनेगा वो उसकी चाती फुल जाएगी देखे मर्सिडिस गाली वाला भी फुटपार पर मैं बहले बढ़ा हूँ लेकर उतर करके मेरे से समान खरीद रखा है उसकी जिन्दगी कोई धाकत मिलता है उसको सम्मान मिलता है हमें इस बात का अंदाजा भी नहीं होता कि इससे उनके दिल पर कितना प्रभाव पड़ता है वो कितना घर्ब मैसुस करता है इसलिए अब अपने लोकल के लिए वोकल होने का समय है हर गाउं, हर कद्वे, हर जिले, हर प्रदेश, पूरे देश को आत्मंदिर भर करने का समय है साथियों सालों पहले, तस्वकों पहले स्वामी विवेकानन जी ने एक पत्र लिखा था, उस पत्र में उन्होंने लिखा था the simplest method to be work upon at present is to induce Indians to use their own produce and get market for Indian hardware in other countries Swami विवेकानन जी का पता है ये मार्ग post-Covid world में भारत की प्रेरणा है अब देश प्रान कर चुका है और देश कदम भी उठा रहा है आत्मा निर्भर भारत अभ्यान के राहत जिन बड़े reforms की गोशना की गई है उनको तेजी से जमीन पर उतारा जा रहा है मसमे की देफिनेशन सानों से लटकी हुई बात उसका दायरा बढ़ाना हो या मसमे के सपोर्ट के लिए हजारों करोड के special funds की व्यवस्ता हो ये जब आज सच्चाई बन रहे हैं आई बीसी से जोड़ा फैसला हो छोटी छोटी गल्पियों को तीक क्रिमिनलाइज करने का फैसला हो इंवेस्मेन की फास्ट ट्रेकिंग के लिए प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट सेल्स का गटन हो ऐसे अनेक कारियर पहले ही हो चुके हैं अब तमाम सेक्टर्स खासकर कोल और माइनिंग के सेक्टर को अधिक कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए जो रिफार्म्स एनाउंस हुए हैं उसका भरपूर फायदा उठाने के लिए उत्योग जगत आए हैं आगे आएं मेरे युवा साथी आप आगे आएं साथियों किसानों और रूरल एकानामी के लिए जो निर्णे हाल में हुई हैं उन्होंने एग्रिकल्चर एकानामी को बरसों की गुलामी से मुक्त कर दिया है सची आजादी किसानों को मिली है अब भारत के किसानों को अपने प्रोड़क्ट अपनी उपच देश में कही पर भी बेचने की आजादी मिल गई है APMC Act Essential Commodities Act उसमें जो संसोदन किये गए है किसानों और इंडस्टी के बीच पार्टनर्शिप का जो रास्ता खोला गया है उससे किसान और रूरल एकानामी का काया कल्क होना ताय है इन फ्रेंसलों ने किसान को एक प्रोडूसर के रुप में और उसकी उपज को एक प्रोड़क के रुप में पैचान दी है साथ क्यों चाहे किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांस्पर करना हो चाहे MSP का फैसला हो उनकी पैंशन की योजना हो हमारा प्रयास किसानों को ससक्त करने का है अब किसानों को एक बड़ी मार्केट फोर्स के तौर पर विक्सित होने में सहायता की जा रही है साथियों लोकल प्रोडस्ट के लिए जिस क्लस्टर बेज एप्रोच को भारत में बड़ावा दिया जा रहा है उसमें भी सभी के लिए अवसर भी मोजूद है जिन जिलों जिन ब्लॉक्स में जो पैदा होता है वहीं आसपास इन से जुड़े क्लस्टर विक्सित किये जाएंगे जैसे पस्चिम मंगाल में जूट किसानों के लिए पास में ही जूट आधारित उद्योगों को और मजबूती दी जाएगे फोरेस्ट प्रोडूस की अपार संपदा जुटाने वाले आदिवासी साथ जोगों को उनके छेत्र में ही आधुनिक प्रोसेजिंग उनिट्स उप्लब्द कराई जाएगी इसके साथ ही बांबू और और और्गनिक प्रोडूस के लिए भी क्लॉस्टर्स बनेंगे सिक्किम के तरह पूरा नॉर्थ इस्ट और्गनिक खेती के लिए बहुत बड़ा हब बन सकता है और्गनिक कैपिटल बन सकता है आई सी सी के साथ चुड़े आप सभी वैपारी अगर खान ले तो नॉर्थ इस्ट में और्गनिक फार्मिंग बहुत बड़ा अंदोलन बन सकता है आप उसकी ग्लोबल पहचान बना सकते हैं आप अगर चाहें तो और्गनिक प्रोड़क को ले करके ग्लोबल मार्केट पर चाह सकते हैं साथियों आप सभी नॉर्थ इस्ट पुर्वी भारत में इतने दसकों से काम कर रहे हैं सरकार ने जो तमाम कदम उठाये हैं इनका बहुत बड़ा लाफ इस्ट और नौर्थ इस्ट के लोगों को होगा मैं समयता हूँ कि कोलकता भी खुद फिर से एक बहुत बड़ा लीडर बन सकता है अपने पुराने गवरों से प्रेणा लेते हुए भविश्मे कोलकता पूरे खेत्र के विकास का नेत्रुत्व कर सकता है आपसे बहतर और कौन जानता है कि जब स्रमिक पुर्व के संपत्ति पुर्व की संसाधन पुर्व के तो इस खेत्र का विकास कितनी तेजगती से हो सकता है साथियों पांच साल बाद यानि वर्ष दो हजार पटीस में आपकी संस्ता अपने सो वर्ष पूरे करने जा रही है वहीं वर्ष दो हजार पाइस में देश की आजादी के 75 वर्ष पूरे होने जा रही है यह आपकी संस्ता के लिए आपके प्रतेख सदस्य के लिए आपकी कोई भी अउद्योगी काई हो या व्यपारिक काई हो बहतरीन समय है एक बड़ा संकल्प लेने का मेरा आपसे आग्रह है कि आत्म निर्भर्ग भारत अभ्यान को चरितार्थ करने के लिए ICC भी अपने स्तर पर पचांसों नए लक्ष ताय करेंगे यह लक्ष संस्ता के भी हो इससे जुड़े हर उद्योग और व्यापारिक काई के भी हो और हर व्यक्ति के भी हो अब जीतना अपने लक्ष के और आगे बढ़ेंगे उतना ही यह अभ्यान पूर्वी भारत में नौर्थ इस्ट में आगे बढ़ेगा जो देश को भी आगे लेट जाएगा साथियों मेनुफेक्चरिंग में बंगाल की एटियाशिक सेश्टा को हमें पुनर्जिवित करना रहे होगा हम हमेशा सुनते आये हैं वाट बंगाल थिंग्स तूड़े इंडिया थिंग्स टूमरो हमें इससे प्रेणा लिटे हुए है हम सब को मिल करके आगे बढ़ना होगा यह समय इंडियन एकोनामी को कमान एंड कंट्रोल से निकाल कर प्लग एंड प्ले की तरफ ले जाना है यह समय कंजर्वेटिव एप्रोच का नहीं है बलकि आगे बढ़कर बोल्ड डिसिजन्स का है बोल्ड इंवेस्टमेंट्स का है यह समय भारत में एक ग्लोबली कंपिटिटिव डॉमेस्टिक सप्लाई चेन तयार करने का है इसके लिए उद्योग जगत को अपनी मोजूदा सप्लाई चेन के सभी स्टेक होल्डर्स को संकट से निकालने में मदद भी करनी है और वैल्यू एडिशन में उनकी हैंड होल्डिंग भी करनी है साथियों आत्म निर्भर भारत भ्यान में आगे बढ़ते हुए कोरोना काल से संगर्स करते हुए आज आपने इस एडियम में जो पीपल प्लैनेट एंड प्रॉफिट का भी से उठाया गया है वो भी बहुत महत्वपूर है कुछ लोगों को लगता है कि ये तीनों एक दूसरे के अपुजिट है विरोधाबाशी है लेकिन ऐसा नहीं है पीपल प्लैनेट एंड प्रॉफिट एक दूसरे से इंटरलिंक है ये तीनों एक साथ फ्रिश कर सकते हैं को एक्जिस कर सकते हैं मैं आपको कुछ उदान दे कर समझाता हूँ जैसे भारत में हमने LED बल्ब का एक बहुत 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 अभियान चलाया अब ये LED बल्ब अपने आप एक बड़ा प्रेर को उदान है पांच-छे बर्थ पहले एक LED बल्ब साड़े तीन सो रुपिये से भी जादा में मिलता था आज वही बल्ब पच्चास रुपिये तक में मिल जाता है आप सोची है कीमत कम होने से देश भर में करोडो करोडो के संख्या में LED बल्ब गरगर पहुँचे हैं स्ट्रीट लाइट्स में लग रहे हैं ये कॉंटिटी इतनी बड़ी है कि इससे उत्वादन की लागत कम हुई है और प्रॉफिट भी बड़ा है इससे लाग किसको मिला है पीपल को आम देश वाजी को जिसका बिजली का बील कम हुआ है एक मूता मूता अंदाज में लगा सकता हूँ आज प्रतिवर्ष एवरियर देश वाजियों के करीब करीब QUER एक मूतामूं के लिएवर्णने के लिएवर्णने कि कुछ नाय प्रथान मंद्री प्रसंगें लागता इंडिया अवरत जिवर्दी करीब झाल झाल